हेलो एवरीवन एन वेलकम तो अचीव आई एस माइनेम इस अकाश विजरन और आज इस वीडियो में हम लोग इसकस करेंगे इंडिया की नई अर्क्टिक पॉलिसी के बारे में रिसेंटली आप लोगों ने सुना होगा कि इंडिया ने अपनी एक ड्राफ्ट अर्क्टिक करेंगे कि क्या कुछ जो है इंडिया के एम से जो इंडिया इस पॉलिसी के थुरू अचीव करने की कोशिश करेगा ठीक है तो चलिए अब इस स्टार्ट करते हैं इस लेक्ट्टर को स्टार्ट करते हैं तो न्यूज में यह क्यों है रिसेंटली इंडिया ड्राफ्टिड New Arctic Policy, इंडिया ने अपनी एक New Arctic Policy को रिलीस किया, जिसमें इंडिया ने अपने AIMS जो स्पेसिफाइ किये, तो उसमें आपके जो में थे, वो थे, आपके Scientific Research, then आपका Sustainable Tourism, and the last is Exploration of Mineral Oil and Gas, ठीक है, तो यहाँ पर तीन आपके Main Objectives यहाँ पर दिखाए, आपके AIMS दिखाए, ठीक है, ठीक है, फोर्स आपका Scientific Research, Second is Sustainable Tourism, and Third is Exploration of Mineral Oil and Gas, ठीक है, तो यह तीन आपके यहाँ पर थे, देख रिपलोमेट का यह आर्टिकल है, जिसमें बताया इंडिया रिलीजिस, ट्राफट Arctic Policy की इंडिया ने अपनी ऑक्टिक पोलीजिय को रिलीज किया, यहाँ पर जो है, एक तो नोडल बोडी जो हैं पर आपकी बनाई गई है वो है आपका National Center for Polar and Ocean Research यह गोवा बेस्ट आपका एक institution है जो जिसका मेन आपका काम यहाँ पर होकर नोडल बोडी का तो रहेगा ही रहेगा साथ में आपका scientific research का जो काम होगा वो भी आपका National Center for Polar and Ocean Research के दोवारा जो है carry out किया जाएगा और इस coordination का जो काम होगा वो भी जो है आपका National Center for Polar and Ocean Research के दोवारा किया जाएगा तो प्लीज इसका नाम याद रखना तीन चरह बार मैं बोल चुका हूँ तो इसका नाम याद रखने के responsibility आपकी हो जाती है जो कि prelims में कई भर आपसे directly ऐसा question पूछा जा सकता है objectives की बात करें तो पहला objective है आपका scientific study of arctic ठीक है जो हमने अपने starting में ही तीन objectives की बात की थी तो उसमें आपका पहला था ना scientific research तो वही आपका है आपका है आपर दूसरा नाम इसका लिखा हूँ है promoting scientific study of arctic second है planning exploration and third है promoting arctic tourism ठीक है planning exploration exploration वही है आपका exploration of oil and mineral ठीक है oil mineral and gases and third आपका promoting arctic tourism और अगर हम scientific study की बात करें ना अगर primarily हम लोग scientific study की बात करें तो arctic की scientific study काफ़ important हो जाती है क्योंकि जो arctic और Antarctic है वो आपके इतनी sensitive जगह हैं कि अगर चोटी से चोटी कोई हम अपना action करते हैं तो उसका जो अगर हमें कोई एक clear effect देखना है ना कि उसका क्या असर पड़ता है तो वो हम लोग arctic और Antarctic में ब्लोग क्लेर ली देख सकते हैं ठीक है छोटी से छोटी चीज़ का जो असा अगर हमें observe करना है तो हमको कहा जाना चाहिए हम आर्क्टिक और Antarctic में जाना चाहिए क्योंकि वहाँ पर जो हम ज चल लही नहीं सकता आप कहीं पर भी जाएंगे दुनिया में कहीं पर भी किसी भी चीजिसको एक्स्प्लोड कर लो तो हमाँ पर एक एक एक्सपक्ट उसका हमेशा यह देखा जाता है कि यहाँ पर यहाँ पर जो है कितना डिसोर्स रिच्ट आप किया जाए है चीड़ आपका कि अर्क्टिक के बारे में बात करेंगे कि अर्टिक है क्या ठीक है ठीक है दॉक्टिक इस पोलर रिजिजन लोकेटिट इड़ नौर्थन मॉस्ट पार्ट आफ अफ पार्ट अपको पता होगा जो युएसे गागर मैप देखते हैं तो युएसे की जो पूरा मेंड युएस से थोड़ा सा अलग आपको अलास्का देखेने को मिलेगा उपर की तरफ ठीक है तो इसमें आपका कौन को नाता है इसमें आपका आता है अलास्का जो की युएस का पार्ट है दिन कैनेडा फिंड लैंड ग्रीन लैंड आइसलेंड नौवे रशिया एंड स्वीड इसमें आपको यह आपका अर्क्टिक डीजिन टे क्यां बीस्काल बंडरें लेडनेयुक्ति से तो व्यट्यूर्ष संद्धिय है निए फेर्ट उतंअ दिवाता बीडिज्यमडवStanyan आपका आता समय जानों व्यूंगा थे discriminant चुछिहिए एर्किजिए को कौन को ना रह mainland Canada and आपका जो USA का जो अलास्का वाला हिस्सा जो ने बात के थी वह उसे का लास्का वाला हिस्सा आपका यह रहा ठीक है तो मुस्ट लिए आपकी यही कंट्रीज आठी कितनी होगी आपकी यहां पर हो गई नौर्थ पॉल में आपका यह बढ़ता है और जो में आपका आपका क्या दड़ रहा है सबसे में अगर हम बात करें है चोटे से चोटा बच्चा इब बता देगा कि global warming का असर अगरम बात करें ही आइज पर पड़ता है क्या रहता है कि हाल पिगलनी स्टार्ट हो जाती है उसका पानी बन जाता है तो क्या Arctic, क्या Arctic में तो बर्फ ही बर्फ है, अगर ग्लोबल वर्मिंग होगी, तो sea level तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा ना, पानी बढ़ेगा आपका, तो सबसे पहले आपका ecological impact है, मैं देखने को मिलता है, ग्लोबल वर्मिंग की वज़े से, the loss of ice and the warming waters affect sea levels, salinity levels and current and precipitation patterns, तो ऐसा आपका कहा जाता है, कि जिस तिन sea level बढ़ना लगा तेजी से तो उसने पहले सबसे पहले कौन डूबेगा, इंडिया डूबेगा, क्योंकि इंडिया आपका एक पेनिसुलर नेशन ने पता है, आपको तीन जगह हों से इंडिया जो है पानी इसे घिरा हुआ है, तो बहुत सारी जगहें जो हमारी coastal areas मुंबई, वेस्ट बंगल, के कोजगता वाला जो आपका हिस्सा हो गया, अगर हमता हम तरह मिलना आडू इनसे बात करें, तो इनका थोड़ा थोड़ा हिस्सा जो आपका डूबना स्टार्ट हो जाएगा, श्रीलं गाल में हम देख भी ना पाएंगे सब हमारी आने वाली जो जनरेशन होंगी वो देख सकती है ठीक है लेकिन होना जरूर है अगर हमने इसी लेवल पर यह अपनी एक्सपूटरीशन को कंटिनी रखाता हूं तेन डेटरीशन और टुंडरा जो आपको टुंडरा रीजन है उसका डेटरीशन आपको रेफिनेटली होता है ठीक है जो वाइल फायर से है वो बढ़ने के चांसे से क्योंकि ग्लोबल वर्मिंगर हो रही है अगर टेम्प्रेचर बढ़ रहा है तो इससे वाइल फायर बढ़ जाएंगी आपकी अडिक टुंडरा टुंडरा फांड इन डिसे नोर्थ अर्क्रिक सारकल and साँथ और अन्टार्टिक सारकल ठेक तो या पके अर्क्रिक सरकल ईंटार्टिक सारकल के जो बीच का जो एरिया होता है ना उसको हम म् हैं दायने तुटरिट पारपे डियोर्वर्सि看看 कई से कि महां पर रहने वाले जो लोग है जो मतलब लोग नहीं जूब के रहने वाले महां पर जीव जनतू है है वह किस चीज़ से अड़ेप्टिड है वह जैसा आट सम्हा का वहां का अपर आपumm स्था आप उनको प्रॉल्लम स्टार्ट हो जाएगा ना हो नी क्योंकि वह जो तो नीस्टो एui जो आप erkett odor राइजिंग टर्थल या फिर पानी में रहना इन सब से वह åh यह आपका एक काफी immediate cause है then extinction of indigenous cultures अगर हम बात करें Arctic में तो Arctic में आपकी 40 indigenous groups जो हैं reside करते हैं तो अगर वहाँ पर जाकर इतना human interference बढ़ेगा जाकर तो जो culture वहाँ का इतना indigenous culture है जो वहाँ का इतना traditional culture है rich culture है उस पर हमें threat देखने को मिलेगा increasing human encroachment with its attendant stresses will only occur with this impact and upset of a fragile balance चिक तो commercial importance का Arctic के अपने Arctic के बारे में बात कर लिए Arctic से related जो problems हमें global warming से देखने को मिल रही है उसके बारे में बात कर ली तो Arctic की commercial importance का है क्या हमें इसकी commercial importance आपके इस देखने को मिलती है क्योंकि हम देख रहे हैं कि इतने सारे देश जो हो अपनी Arctic पॉलिस रिलीस कर रहे हैं तो ऐसा है क्या पैसा क्या फायदा हो जाएगा उनको जो ऐसा कर रहे हैं आपके इस देखने को मिलता है ठीक है चाहिए आपका वो शिपिंग का हो एनरजी का हो फिशरी का हो मिनरल रिसोर्स का हो ठीक है यहां पर जो आपका आप चोग पॉइंट इसको कह सकते हैं ठीक है जैसे आपका नदें सीय रूट हो गया तो यहां का काफी सिगनिफिकेंट हो सकता है जो कि आपका जो ट्रेड प्रस्पेक्ट से रशिया से होते हो जो गुजरते ही या फिर आपके स्काइंड डैवियन कं करते हैं इस अपरोक्स 40% शोटर देंड़ देन वाइदा स्यूस कनल और 60% शोटर वाइदा केप ऑफ गुड होब तो यह जो रास्ता आपका है न नदें सीरूट का तो यह आपका अगर हम बात करें तो स्विस कनल से 40% शोटर है मतलब अगर हम स्विस कनल से जाएंगे 100 किल यह क्यलिब करेंगंगे तो क्ये पुड़ी और अगर हमें 100 कीलोमेटर करसे में तरह करना होता है तो वहीं अगर हम हमPD valuable करना होगा मतलब डिस्च्री हolor time nous money to ultimately हम काफDie फायदाई से हो सकता है Oh yeah the issues क्या क्îne हैं Ha creख सब पहले navigation conditions the navigation conditions नेभी केशन कंडीशंस है वह काफी हम पर eight extreme है च्रीकर पहता है आपको dangerous conditions है च्रीक के रहती है और सिफ Summer में ना सकते को निथा यहां पर इतना सनौफल हो जाता है यहां पर इतने आपको आइस शीट्स देखने को मिलेंगी कि नेविगेशन बहुत ही ज्यादा एक तरह से इंपोसिबल ही हो जाता है यहां पर आपके डीप वाटर पोर्ट इतने है नहीं ठीक है आइस बेकर्स कि हाप ज़रूरत है तरह शोटेज जो वरकर्स यहां पर काम कर सके हैं जो यहां के लिए अडेप्टेटेड हैं उनकी हमें पर शोटेज देखने को मिलती है धैन आप माइनिंग एंडीप सी डिलिं अंटर्टिक की तरह यहां पर आपका अंटर्टिक वाला रीजिन है वो ग्लोबल कॉमन गूड नहीं है तो अंटर्टिक की प्रोटेक्शन के लिए में ट्रीटि देखने को मिल जाती है करी सब्सक्राइब जाते हैं तो यह एक डर जो हमारे मन में होना चाहिए हमेशा से यहां पर क्या है जो कंट्रीज आपकी आपकी अर्क्टिक रीजिन में आते हैं तो उसमें से रशिया कैनेड़ नोर्वे और डेनमा के करबात करें तो उन्होंने जो हैं अपने टेरिटोरियल क्लेम्स यहां पर लगाए हुए हैं कि जो इतने भी सीबर्ड रिसोर्स यहां चैना ईज्मारा हैं जो यहां पर आपका हैं तो इस वज़े से तो इस जो इसफेबokingर में मतने को मिलती हैं यहां पर आपकी Russian population होती है, ठीक है, the claiming the NSR force within its territorial waters, उनका यह कहने के जो आपका NSR वाला जो sea lane है, वो जो है Russia के territorial waters में पढ़ता है, तो इस वज़े से जो है, यहां पर Russia अपनी dominance, अपनी हजमनी को यहां पर स्थापित करना चाहता है, Russia has also activated its northern military basis, refurbished its nuclear armed submarine fleet and demonstrated its capabilities including through and exercise with the China in the eastern Arctic, तो यह हम दे रिश्या की बात कर लिए, अब बात करते हैं चाहिना के, अब चाहिना का जो initiative है, belt and road initiative, अब चाहिना उसको बढ़ाने कोशिश कर रहे है, उसको बढ़ा कर कहाने जाने कोशिश कर रहे है, और जो silk route काफी famous सुना होगा आपने, जो बच्चे पढ़ रहे होंग सुना होगा, तो अब क्या कर रहे है, वो एक polar silk route बनाने को कोशिश कर रहे है, इसी belt and road initiative के तरुब, ताकि वो Arctic region में अपनी outreach को बढ़ा सके, वहाँ पर जाकर जो है, अपनी आप कह सकते हैं, अपना वर्चस्व स्थापित कर सके, ठीक है, तो चाहिना तो हर जगह ही है, चा कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन चाहिना क्या aggressive country है, चाहिना जो है, अपने मतलब के लिए सब कुछ करता है, किसी भी देश को चाहिना से नुकसान हो ही सकता है, पूरे world peace को चाहिना से नुकसान हो सकता है, तो चाहिना जो है, खत्रे वाली बात यहाँ पर है, तो इंडिया की इ तो सबसे बहले जो दूबने वाला देश होगा आपका, वो आपका इंडिया होगा, क्योंकि इंडिया जो एक पैनिसलर आपका नेशन है, तो इस वाई से एंवार्मेंटल इंटरस्ट जो है, वो इंडिया का, डेफ, क्लेरली आपको यहाँ परा, आपको दिख जाएगा, Arctic Research will help India's scientific community to study melting rates of Himalayan Glacier, Himalayan Glacier की studies के लिए, जो है, आपका, ये, काफी, इनपोरेंट आपका हो जाता है, तेकि तेन, Scientific Interest Research Stations, Research Station, इंडिया ने जो है, अपना Arctic Region में खोल रहे है, चेक है, आपका हिमादरी के नाम से, जो रिसर स्टेशन है, वो खुला हुआ हुआ है, स्टेटिक में जो नाम है वो है आपका हिमादरी ठीक है तो पर इसका नाम याद रखें यह 2007 में खोला गया था साइन्टिफिक इंट्रस्ट आपका है तेन इंडिया थो अब्जरवेशन इन कॉंक फोर्स्टन एंड गुरूवा बैदेट इन नौवे ठीक है तो स्टेडिंग हिमाल इंगलेश्ट हिमाल इंगलेश्ट की स्टेडिज जो है वह आपकी पॉंट अव्यू से काफी इंपोर्टन हो जाती है स्ट्रेटिजिक इंटरस्ट हो यह तो है चाइना का इंफ्लिएंस में कम करना है क्योंकि जहां पर इंडिया की आपर मैं पहले पोच जाँ और ज क्या हो रहा है कि अंडिया के साथ ज्यादा बढ़ए यह बढ़र रही है तो यह बात नहीं हो तो दोस्تका है तु Harper के एणिवार बोल चुको हूं कि हमें र oder आ के साथ आपनी दोस्तie करनी की जरूरूरत है क्योंकि रस्य और तर्सॉी यह पर गाल पना चाहिए हमें ऐसा कोई मौकशा नहीं देना थाए चाहिना को कि रस्य अपक्रेंशप करणा Arctic Council membership तो since 2013 इंडिया has had observer status in the Arctic Council जो Arctic Council आपकी रिजिनल काउंसिल है महाँ पर जो है इंडिया के पास एक observer status है तो उसकी membership को जो है स्रंगिन करने के लिए इंडिया के पास है काफी strategic interest रहेगा तो आयोब आपको सब कुछ समझ में आये होगा कि क्या है इंडिया की Arctic Policy क्या कुछ जो है इंडिया इसके थुरू गीन और अचीव करने कोशिश कर रहा है तो मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में जब तक लिए thank you so much सब्सक्राइब अचीव आईए जोने सुन टेलिग्राम ठैंक यू